और journal entry with balance sheet जब आता है तो आपका सवाल पूरा बनता है ये पंद्रह नंबर का। इस टाइप के कई बार एग्जाम में सवाल पूछे गए हैं ये, तो ये पूरा बनता है हमारा पंद्रह नंबर का। हमारे पास क्या गिवन है सर? हमारे पास गिवन है प्रेफरेंस शेयर, और हमें ऐसे क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ मतलब किससे है? प्रेफरेंस शेयर कैपिटल से। इक्विटी शेयर किसी काम का नहीं है। तो प्रेफरेंस शेयर कहता है पचास हजार बीस रुपए का एक। तो मैं पहले हिसाब किताब बना लूं सर। हिसाब किताब का मतलब प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का जो पैसा है वो है हमारा दस लाख रुपए का, तभी तो उसी के अकॉर्डिंग मैं सीआरआर बनाऊंगा, फ्रेश इशू करूंगा, सारी चीजें। और कहता है कि हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम के अंदर पैसा है, हमारे पास जनरल रिजर्व के अंदर पैसा है, हमारे पास सरप्लस के अंदर पैसा है, हमारे पास करंट लाइबिलिटी का तो कोई काम ही नहीं है। द कंपनी, आपका एक्साइज क्या कंपनी चाहती क्या है? It's option to redeem all preference share. Company बोल रही है कि हम ऑप्शन दे रहे हैं सारे प्रेफरेंस शेयर रिडीम करेंगे एट अ प्रीमियम पे। इसका मतलब सर मैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर को प्रीमियम भी देने वाला हूं। सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को प्रीमियम दोगे तो दस लाख का पांच परसेंट दोगे, दैट इज आपका कितना आ जाएगा? पचास हजार रुपए। यानी आपको प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो पेमेंट देना है, टोटल पेमेंट देना है वो दस लाख पचास हजार रुपए का पेमेंट देना है। क्लियर यहां तक? दस लाख पचास हजार का देना। आगे बढ़ते हैं। To finance of the redemption, इसको पैसे देने के लिए ऑल इन्वेस्टमेंट वर सोल्ड फाइव सिक्सटी का। तो इस कंपनी का कुछ इन्वेस्टमेंट है, इस इन्वेस्टमेंट को बेच दिया कंपनी ने सर, क्योंकि इसके पैसे चुकाने थे। और कितने रुपए बेच दिए? पांच साठ। तो इसका सीआरआर से कोई लेना देना नहीं है। सीआरआर क्योंकि इसको बेच के पैसे आ रहे हैं, लेकिन हमारा लाइबिलिटी साइड मेंटेन नहीं हो रहा, तो ये तो फंड अरेंजिंग के लिए था। अब फ्रेश इशू कंपनी ने कर दिया, इसके लिए दस हजार ऑर्डिनरी शेयर बीस रुपए का था, जिसको हमने बेचा चौबीस रुपए का। सर इसके लिए हमने एक फ्रेश इशू भी किया। सर फ्रेश इशू किए हमने दस हजार, जिसका फेस वैल्यू था बीस रुपए, यानी सर कितने का, दैट इज दो लाख रुपए। और इसी के ऊपर हमने सिक्योरिटी प्रीमियम भी लिया। कितना सिक्योरिटी प्रीमियम लिया? चार रुपए, दैट इज आपका चालीस हजार रुपए। तो यहां से पैसा हमारे पास टोटल कितना आ गया? दो लाख चालीस हजार रुपए। और यहां पे हमें देना कितना है ये। अगर मुझे अब सीआरआर का मैं ऑप्शन पूछूं तो सीआरआर का क्या होता है? आपका face value to face value comparison होता है, यानी आपको पैसा कितना सीआरआर के लिए चाहिए सर, शेयर कैपिटल में चाहिए दस लाख रुपए, और कहीं से अरेंज करके उस लाइबिलिटी को कंपनसेट कर पाओ जो कि लाइबिलिटी साइड घट ना जाए। तो इसके लिए आपने ऑलरेडी इंतजाम कितना कर लिया है सर, दो लाख फेस वैल्यू का तो फ्रेश इशू कर दिया। तो अब सीआरआर कितने की जरूरत होगी, दिमाग लगाओ, सीआरआर कितना चाहिए होगा आपके पास पहले से कितना है प्रेफरेंस शेयर, आपका प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है दस लाख, दस में से आपने इंतजाम, यानी सर ये प्रेफरेंस शेयर होने वाला है लड्डू जीरो जीरो होने वाला है। इसकी जगह पे आपका इक्विटी शेयर जो है ना ये अब अठारह का नहीं रहेगा, दो लाख का और आ गया बीस लाख। पहले टोटल कैपिटल कितना बन रहा था अट्ठाईस लाख, अट्ठाईस में से बीस तो हो ही गया, तो और कितना इंतजाम करना है, सिर्फ आठ लाख रुपए का और इंतजाम करना होगा ना। सिंपल सी बात है, दिमाग लगाओ कितना इंतजाम करना होगा, क्योंकि दस का आप यहां से लाइबिलिटी हटाओगे, और दो का फिर से डाल दिया। लाइबिलिटी का मतलब शेयर कैपिटल, दो का डाल ही चुके हो। तो और ऐसा क्या करें कि हमारे पुराने लाइबिलिटी का स्ट्रक्चर में चेंज ना आए, तो हमारे पास एक ऑप्शन अवेलेबल है क्या करने का, सीआरआर। तो कितना सीआरआर बनाएंगे हम, तो दैट इज आपका आठ लाख रुपए का सीआरआर बनेगा। तो सर अगर मैं सीआरआर की बात करूं तो आपको समझ में आना चाहिए, यहां पे सीआरआर जो बनाना है हमें कितने का बनाना है सर, आठ लाख। अब आठ लाख के सीआरआर बनाने के लिए पैसा कहां से चाहिए, फ्री रिजर्व से चाहिए। क्या फ्री रिजर्व में पैसा है? बिल्कुल, जनरल रिजर्व में चार लाख नौ लाख रुपए पैसा पड़ा हुआ है, कोई टेंशन वाली यहां पे बात ही नहीं है, काफी पैसा हमारे पास पड़ा हुआ है। आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन में क्या कहता है, these were duly subscribe and fully amount was receive. कहता है भैया जो इशू किया ना ये वाले शेयर एकदम ठीक ठाक गया, पैसे भी मिल गए टाइम पे, कोई दिक्कत नहीं है। Director wish only minimum reduction made in the revenue reserve. Director बोलता है कि हमारा रिजर्व कम से कम इस्तेमाल हो, तो भैया इससे कम तो इस्तेमाल हो ही नहीं सकता, इतना तो करना ही पड़ेगा, दूसरा ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास। समझ में आ रही है बात आपको? आगे क्या कहता है, you are required to draft a journal entry relating to the cash record transaction and etcetera etcetera, और बैलेंस शीट भी बनाना है। तो हम सिर्फ और सिर्फ जर्नल एंट्री पे फोकस करेंगे। पहला सवाल है हमारा, बैलेंस शीट पे नहीं जाएंगे, अगली क्लास से हम बैलेंस शीट पे जाएंगे। तो जर्नल एंट्री सबसे पहले जो जो काम किया वो करते जाएंगे। तो मैं जर्नल एंट्री का फॉर्मेट भी पहली क्लास है तो फॉर्मेट बना के करना बनता है, तो वही फॉर्मेट रहेगा जैसे कि पहले करते आए हो। चलिए आपको टॉप पे लिखना है जर्नल एंट्री या इन द बुक्स ऑफ। पहले आपने सबसे पहला काम क्या किया, इन्वेस्टमेंट बेचा। तो इन्वेस्टमेंट आप बेचोगे तो ये वाला इन्वेस्टमेंट खत्म, कितने का, छह लाख का बेच कितना दिया आपने, तो बैंक में पैसा आया होगा आपके, बैंक अकाउंट डेबिट, कितने का पैसा आया, पांच साठ, और इसमें तो नुकसान कर गए आप, तो आप लॉस आ जाएगा। यहां पे लॉस की जगह पे लिखेंगे स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, या सरप्लस भी लिख देते हैं, वैसे लिखा जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस। कितने का नुकसान कर लिया, चालीस का। अब आपको जो यहाँ पे सरप्लस दिख रहा है ना पांच लाख रुपए, ये पांच लाख है ही नहीं, क्योंकि चालीस हजार का लॉस भी कर दिया। तो एक्चुअल सरप्लस कितना होगा बताओ, जब नए वाले बैलेंस शीट में हम मूव करेंगे, अगर बनाना हुआ इनकेस, तो हमारे नए वाले बैलेंस शीट में क्या सरप्लस हमें पांच लाख रुपए दिखेगा? जवाब है नहीं दिखेगा वहां पे, क्योंकि हम लॉस कर, कर लिया हमने यहाँ। और हमारे पास से क्या चला गया सर, इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट कितने का चला गया सर, छह लाख का। तो ये पहला जर्नल एंट्री हुआ। बीइंग में क्या लिखना है, बड़ी बेसिक सी बात लिखना है, बीइंग में इन्वेस्टमेंट सोल्ड। बीइंग में क्या लिखना है, इन्वेस्टमेंट सोल्ड, बस। अब अगली एंट्री, इसके बाद हमने क्या करा सर, फ्रेश इशू करा। तो फ्रेश इशू की पहले एंट्री करिए। तो फ्रेश इशू की एंट्री क्या होता है, वही जो शेयर कैपिटल में सीखा है, बैंक अकाउंट, ये तो आपको बेसिक है, ये मैं क्या बताऊंगा। Bank account to share application, याद है आपको या भूल गए? अभी अभी चल रहा था ये तो। बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, कितने पैसे आ जाएंगे बैंक टू शेयर, इसका बीइंग क्या लिखना, वही लिखना जो वहां पे सीखा था, ठीक है। कितने पैसे आ जाएंगे, प्रीमियम पे किए भाई, दो लाख का सामान दो चालीस में, तो बैंक में आया होगा आपका, और यहां भी क्या आएगा दो चालीस। अगली एंट्री पे चलते हैं सर। अगली एंट्री कौन सी आएगी हमारी, share application to equity share capital to. अब मुझे कौन बच्चा बचाएगा, बताएगा हमारे बैलेंस शीट में सिक्योरिटी प्रीमियम है या नहीं है? बताओ, बैलेंस शीट में सिक्योरिटी प्रीमियम है? पुरानी वाली बैलेंस शीट जो दिख रही है आपको सामने, ये पुरानी बैलेंस शीट है। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम है इसमें? है। ये दो लाख आएगा और ये चालीस हजार। अब बताओ अगर मैं नई बैलेंस शीट यहीं से ड्राफ्ट कर दूं तो क्या सिक्योरिटी प्रीमियम दो लाख रहेगा, दो लाख ही रहेगा या बढ़ जाएगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि ये वाला भी नए वाला जुड़ जाएगा। तो मैं आपको बताता जा रहा हूं कनेक्ट, जब नई बैलेंस शीट बनाऊंगा तो ये सारी बातें याद रखना आप वहां पे, क्योंकि यही काम वहां पे होना है। अब सर इसके बाद क्या करा, इसके बाद हमें सर सीआरआर बना लेना है, पहले तैयारी कर लेनी है। हमने फ्रेश इशू कर दिया, अब क्या बना लेंगे हम, सीआरआर। तो सीआरआर के लिए हमें कितना जाना है, आठ लाख। आठ लाख में से देखा जाए तो हम यहां से अगर बोले ना कि पांच लाख इस्तेमाल कर लेंगे तो नॉट पॉसिबल, क्योंकि पांच तो है ही नहीं यहाँ। तो मैं एक काम करता हूं, जनरल रिजर्व से कितना इस्तेमाल कर रहा हूं, चार। जनरल रिजर्व से इस्तेमाल कर रहा हूं चार लाख, और चार लाख दूसरे में से ले रहा हूं, किसमें, रिजर्व एंड सॉरी सरप्लस में से, सरप्लस, सरप्लस में से कितना ले रहा हूं, चार लाख, और टू यहां पे आ जाएगा सी आर आर, कितने आ गए, आठ लाख। अब आपको ये कहानी समझ में आ रहा होगा क्यों बना रहे हैं हम, बीइंग जरूरी है ये बनाना, बीइंग सी आर आर क्रिएटेड लिख दो उसे। यहां तक कोई दिक्कत, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। अब क्या करेंगे भैया, सब कुछ इंतजाम हो चुका है, आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लो। क्यों बुलाए, पैसे देने हैं ना, तो बुलाने का मतलब उसके ड्यू कर दो अमाउंट को। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाने का मतलब कैसे बुलाया जाएगा, देखिए ध्यान से। सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर कैसे बुलाएंगे अभी देखते हैं। बोला भैया आ जाओ, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो आपको पहले क्रेडिट किया था, कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, नौ परसेंट। मैंने बोला नौ percent preference share capital account debit, जैसे ही डेबिट किया तो वो आ गए। उसके कितने पैसे देने हैं सर, देने हैं टोटल ये वाला दस लाख रुपए, ठीक है। मैंने बोला ओके सिक्योरिटी प्रीमियम भी आपको देंगे हम। बोला जी हाँ आप सिक्योरिटी प्रीमियम, मेरे लिए तो नुकसान है, डेबिट हो गया, कितने का, पचास हजार का। मैंने बोला आपके लिए मैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर नाम का इस्तेमाल करूंगा वर्ड, क्योंकि आपको पेमेंट देना है कितना, दस लाख। क्या मैंने इसको पेमेंट दे दिया या नहीं दिया?
बताइए क्या मैंने पेमेंट दे दिया या नहीं दिया? हाँ जी,
पाँच लाख दे रखा है,
हाँ,
चार लाख लिखा है शायद।
तो जरूरत ही नहीं पड़ी ना आपको, आठ लाख ही चाहिए टोटल। हाँ तो जरूरत ही नहीं पड़ी, अगर जरूरत पड़ती तो मैं पांच भी इस्तेमाल करता, पांच वैसे बचता नहीं उसके अंदर, चार साठ ही बचता हमारा। ठीक है, यहां तक किसी को दिक्कत आ रहा है? अब इसके बाद हम इसको क्या कर देंगे, पेमेंट कर देंगे। सर पेमेंट करने के लिए क्या नेक्स्ट पेज पे जाया जाए? मेरे हिसाब से तो यहीं पे अरेंज कर दिया जाए। ये तो इधर ही, ये तो समझ में आ ही गया, यहीं पेमेंट करते हैं, छोटी छोटी एंट्री कर देते हैं यहाँ पे। चलिए और थोड़ा सा स्मॉल साइज कर देते हैं, हमारे पास जगह मिलेगा। इसको इधर क्या पेमेंट करते हैं सर, ये सर पेमेंट करेंगे कैसे, preference share holder account debit to bank. कितना पेमेंट देना है? दस लाख पचास हजार। अब ये भी चेक कर लीजिएगा एक बार, क्योंकि बैलेंस शीट बनाना होता है, क्या हमारे पास दस पचास वाक्य में है भी पैसा? तो आप देखिए आपके पास पैसा तो आया दो चालीस यहां से, और दो चालीस आने के बाद आपके यहाँ पे कितना है, पांच साठ। तो दो चालीस मैं इधर कर देता हूँ इसको रफली, ये आपको चेक करना है सर। दो चालीस आपका आया फ्रेश इशू से और कितना पांच साठ, तो कितने होते हैं, तीन, कितने होते हैं ये, आठ लाख हो गए, ये आठ लाख। और पहले से कितना पड़ा हुआ है बैंक में, तीन साठ पहले से पड़ा हुआ है, तो कितने हो गए हमारे पास, ग्यारह साठ तो हमारे पास है। तो और हमें देना कितना है, दस पचास, तो हाँ इजीली दे सकते हैं। हमारे बैंक में कुछ पैसा बचेगा, आप बताओ दिमाग लगा के कितना बचेगा बैंक में पैसा,
एक दस बजे।
एक दस। तो नई बैलेंस शीट जब बनाएंगे तो वहां पे हम बैंक के कॉलम में लिखेंगे कितना, एक लाख दस हजार। तो इसी तरीके से नई बैलेंस शीट बनना है, बड़ा आसान होता है, लेकिन आप कोऑर्डिनेट करके चलोगे तो ठीक है। चलिए सर अब आ जाते हैं हम इसके सिक्योरिटी प्रीमियम को ना, इसे हमें राइट ऑफ भी करना है। इस सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करना है। राइट ऑफ का मतलब क्या होता है, इस सिक्योरिटी प्रीमियम को हमें वापसी भी देना है। मतलब ये प्रीमियम डेबिट हो गया और इसको क्रेडिट करके हम खत्म करेंगे। तो ये सिक्योरिटी प्रीमियम कौन से वाला है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा वर्ड और एक्सप्लेन कर देता हूँ सर। ये सिक्योरिटी प्रीमियम जो है ना, ये सिक्योरिटी प्रीमियम है रिडेम्पशन वाला, security premium on redemption, on redemption. अब इसको राइट ऑफ करने के लिए लॉ क्या कहता है कि इस प्रीमियम को आपको राइट ऑफ करना है, तो राइट ऑफ करने के लिए या तो आप सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा इस्तेमाल कर लीजिए या फ्री रिजर्व इस्तेमाल कर लीजिए, आपकी इच्छा है। तो अगर आपके पास सिक्योरिटी प्रीमियम पड़ा हुआ है तो प्रायोरिटी उसको लेना है, क्योंकि आप पहले उस पैसे को खत्म करोगे कंपनी में से जिसको इस्तेमाल करने में कठिनाई आती है। तो सिक्योरिटी प्रीमियम फ्रीली तो यूज हो नहीं सकता, तो पहले हम उसको इस्तेमाल कर लेंगे। तो प्रीमियम कितना लौटाना है हमें सर, प्रीमियम लेन लौटाना है पचास हजार। और हमारे पास प्रीमियम के अंदर यहां भी पड़ा हुआ है दो लाख और इनफैक्ट चालीस हजार तो और आए थे। तो टोटल प्रीमियम अगर मैं बात करूं, सिंपल सी बात करूं तो टोटल प्रीमियम हमारे पास कितना था, दो चालीस, और इसमें से मैं पचास हजार रुपये अब निकालने वाला हूं, तो बचेगा कितना, नई बैलेंस शीट बनाएंगे तो वहां पे सिक्योरिटी प्रीमियम के नाम से अलग से एंट्री करेंगे और वहां पे कितना जाएगा, एक लाख नब्बे हजार। तो अब यहाँ पे पहले ये वाला सिक्योरिटी प्रीमियम को हम राइट ऑफ करेंगे, राइट ऑफ मतलब जीरो कर दो, तो ये डेबिट है तो इसको क्रेडिट कर देंगे। और यहां से सिक्योरिटी प्रीमियम निकालूंगा, लाइबिलिटी से जब सिक्योरिटी प्रीमियम निकालूंगा तो डेबिट हो जाएगा। सिक्योरिटी प्रीमियम कौन से वाला है सर, ये बैलेंस शीट वाला है। कितना निकालना है राइट ऑफ करने के लिए सर, पचास हजार। और टू में क्या कर देंगे सर, अगेन सिक्योरिटी प्रीमियम की एंट्री करेंगे। ये कौन से वाला सिक्योरिटी प्रीमियम है, रिडम्पशन वाला, और ये कितना आ जाएगा, पचास हजार। तो कई बार ना बच्चे हैरान हो जाते हैं इसको देख के कि सर सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट भी, सिक्योरिटी प्रीमियम क्रेडिट भी, तो क्या चक्कर है। तो वो आप देख लेना कि किस तरीके से मैंने लिखा है। बीइंग आएगा इसका सिक्योरिटी प्रीमियम रिटर्न ऑफ। समझ में आई बात आपको? पहले यहां तक समझ में आ गया, कोई दिक्कत है किसी को? सर रिपीट कर दो, अब काफी टाइम पहले बोला गया, अट्ठावन पे ही बोला गया सर, क्या रिपीट करना है सर, प्लीज रिपीट। आठ लाख कैसे आया, फ्रेश इशू रिपीट कर दो सर। अगर एग्जाम में डिस्काउंट वाला आ गया, नहीं आएगा। आ, स्वजल, स्वज, स्वजल सर राइट ऑफ क्यों करेंगे? राइट ऑफ इसलिए करेंगे कि आप यहाँ पे एक्सपेंस मान रहे हो सिक्योरिटी प्रीमियम रिडेम्पशन के टाइम पे, अगर आपने छोड़ दिया तो ये बैलेंस शीट में कंटिन्यू चला जाएगा ये सिक्योरिटी प्रीमियम के नाम से, जो कि ऐसा होगा नहीं। तो लॉ कहता है अगर आप किसी भी, जैसे खर्चा है, आप रेंट देते हो तो रेंट को भी राइट ऑफ करते हैं, कहां दे देते हैं, पी एंड एल में। पहली एंट्री क्या करते हैं रेंट पेमेंट करने की, याद करिए आप क्या करते हो आप सर, रेंट टू कैश। अब उसके बाद एक और एंट्री करते हैं, पता है क्या, profit and loss to rent. तो ये वाला रेंट डेबिट था, ये वाला रेंट क्या हो गया, क्रेडिट हो गया। तो अल्टीमेटली ये एंट्री होता है। तो हम राइट ऑफ हर खर्चे की करते हैं, लेकिन हमें ना ग्यारहवीं तक वो इतने डिटेल में लेके नहीं जाया जाता। अब हमें ले जाया जाता है कि कोई भी अगर खर्चा आप करते हो तो उसको आपको राइट ऑफ भी करना है। अब राइट ऑफ करने के दो ही जगह पे हैं। अब इसका स्पेसिफिक तो बता दिया गया, और बाकी खर्चे को राइट ऑफ करने के लिए जैसे स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस लिखा है, लेकिन अब पहले पता है क्या लिखते थे, loss on sale of investment, फिर उसको एक और एंट्री करना पड़ता हमें, loss on sale of investment को क्रेडिट करना होता और प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट करना होता राइट ऑफ करने के लिए। यहां डायरेक्टली कर दिया तो इसे राइट ऑफ किया गया। अब मैं यहां तक सभी को क्लियर है तो मैं आगे बढ़ूं आपके लिए। वैसे नौ बज गया, अगली क्लास का भी टाइम हो गया है। सर एक बार क्वेश्चन पूरा रिपीट कर दो। तो सिंपल सी बात है सर, यहां पे पूरा रिपीट कर दें, पूरा रिपीट करने का एक बार कंक्लूड कर देते हैं पूरे क्वेश्चंस को। हमारे क्वेश्चंस में क्या गिवन था, एक सवाल गिवन था जिसके अंदर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, ध्यान से सुनते जाइएगा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हमारे दस लाख के थे और कंपनी क्या चाहती है इस दस लाख के प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना। रिडीम ऐसे साधारण रिडीम करना नहीं, बोलती हम उसको प्रीमियम पे पैसा देंगे। तो इसका मतलब सर दस लाख के शेयर को वो पांच परसेंट प्रीमियम पे रिडीम करना चाहते हैं, यानी उसको पेमेंट कितना करना चाहती है, दस लाख पचास हजार। अब इस दस लाख पचास हजार को रिडीम करने के लिए कंपनी पैसे का इंतजाम कर दिया। सबसे पहले कंपनी ने क्या करा, इन्वेस्टमेंट बेच मारा। उसके बाद कंपनी ने क्या करा, फ्रेश इशू कर दिया। लेकिन कंपनी ने दो लाख रुपए का ही फ्रेश इशू किया, जिसके ऊपर प्रीमियम उसने चार्ज किया है चालीस हजार रुपए। तो देखा जाए दस लाख रुपए फेस वैल्यू था और दो लाख फेस वैल्यू का आपने इशू कर दिया, तो अल्टीमेटली आठ लाख रुपए का शॉर्टेज आ गया कैपिटल साइड को कंपनसेट करने के लिए। उस आठ लाख के लिए हमने क्या इंतजाम कर लिया, सीआरआर। सीआरआर जो आठ लाख रुपए का था, कहां से इंतजाम होगा, जीआर में से हमने निकाल लिए कितने रुपए, आ, चार लाख रुपए, और चार लाख रुपए कहां से निकाल लिए हमने, रिजर्व एंड सरप्लस में। तो पहली एंट्री क्या आ जाता है हमारे एसेट्स को बेचने का, जो हमने बेचा है। दूसरी एंट्री क्या हो गया, फ्रेश इशू करने का। इसके बाद क्या हो गया, सीआरआर क्रिएट करने का। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लोगे कि भैया अपने पैसे ले जाओ। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाया तो preference share capital security premium to preference share holder. इसके बाद जैसे प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अमाउंट ड्यू हो गया, बीइंग क्या लिखेंगे यहाँ पे, बीइंग लिखेंगे यहाँ पे preference share holder, holder amount due. जैसे उसके प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अमाउंट ड्यू करोगे, ड्यू करने के बाद फटाक से आपको क्या करना है, पेमेंट करना है। पेमेंट की एंट्री ये हो गया preference share holder account debit to bank. दिमाग में लेके चलना है, बैंक में पैसा है नहीं है, कहीं आपने बैंक से पेमेंट कर दिया पैसा है ही नहीं, और बैलेंस शीट बनाओगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो हमने वो भी चेक कर लिया यहाँ पे, सर बैंक में बहुत पैसा पड़ा हुआ है अभी और भी हमारे पास अवेलेबल बचता है, तो ये हो जाता है। लेकिन स-, इसके बाद क्या करा हमने, जो पुराना सिक्योरिटी प्रीमियम था उसको राइट ऑफ करने की भी एक एंट्री करना पड़ेगा, जो कि कर दिया। आप बोलोगे सर मुझे सीधी सी बात बताओ, प्रेफरेंस शेयर रिडेम्पशन की एंट्री क्या होती है? रिडेम्पशन की एंट्री एक ही है, preference share holder, uh, share account debit to preference share holder और प्रेफरेंस शेयर होल्डर टू बैंक, ये एंट्री बनती है, दो ही एंट्री बनती है। इसके अलावा इसको रिडीम करने की तैयारियां हैं जो कि आपको साथ के साथ करना पड़ेगा। समझ रहे हो बात? तो रिडम्पशन की एंट्री कौन सी है सर, एक ये एंट्री और एक ये एंट्री। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाया, उसके पैसे दे दिए, हो गया रिडम्पशन। लेकिन डायरेक्टली बुला नहीं सकते ना, उसके पहले आपको अरेंजमेंट लॉ को फॉलो करना है, तो उसके लिए ये सारी क्या थी हमारी तैयारी थी, जो कि हर क्वेश्चन में हमें लगभग लगभग करना पड़ेगा विद टर्म्स एंड कंडीशन। एक सवाल मेरे मन में आया, सिंपल सी बात है सर, अगर हम प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडीम कर रहे हैं तो अगर हम बात करते हैं, अगर हमारे पास बैंक में पैसा नहीं होता लेकिन पेमेंट तो करना है, ऐसा थोड़ी एग्जाम में सवाल छोड़ के आ जाएंगे, तो उस केस में आप पेमेंट कर दीजिएगा, लेकिन, लेकिन आपको एक बैंक ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी लेनी पड़ेगी। नई बैलेंस शीट जब बनाओगे तो आपके एसेट साइड में कोई कैश तो नजर नहीं आएगा, लेकिन लाइबिलिटी साइड में current liability under the head of आपको एक नजर आ जाएगा क्या सर, बैंक ओवरड्राफ्ट। तो ये चीजें भी आपकी पॉसिबल है, किसी बच्चे का डाउट होगा तो वो क्लियर हो गया होगा। अब भी बताइए कोई डाउट है, कोई डाउट? क्योंकि मैं अगली क्लास के अंदर ना रफली आप एक काम करिएगा, एक काम मैं एक होमवर्क देता हूं, ज्यादा होमवर्क तो नहीं, एक होमवर्क है। इसी बैलेंस शीट, किताब आपके पास है, इसी बैलेंस शीट के एक कॉलम बनाइएगा, और मैं बना देता हूं कॉलम। कॉलम क्या बनाना है, इसी बैलेंस शीट में आप नई बैलेंस शीट बनाइएगा। कुछ नई बैलेंस शीट का मैं एग्जांपल और हिंट दे देता हूं। नई बैलेंस शीट में सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितना हो जाएगा सर, जीरो हो जाएगा। सर इक्विटी शेयर कैपिटल कितना हो जाएगा, बीस लाख हो जाएगा। सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितना हो जाएगा, सर सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा बचेगा एक लाख नब्बे हजार। सर जनरल रिजर्व कितना हो जाएगा? जीरो हो गया, खत्म हो गया सर। सरप्लस कितना बचेगा सर? सिर्फ साठ हजार का सरप्लस बचेगा सर। करंट लाइबिलिटी तो वही रहने वाला है छह लाख। देखो फटाफट बन रहा है हमारा। इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा सर? ये जीरो हो जाएगा इन्वेस्टमेंट। बैंक का बैलेंस क्या होगा? अब इन दोनों साइड को मैच कर दीजिएगा, हमारी नई बैलेंस शीट बन जाएगा। तो नई बैलेंस शीट बनाना बड़ा आसान है, और journal entry with balance sheet जब आता है तो आपका सवाल पूरा बनता है। ये पंद्रह नंबर का इस टाइप के कई बार एग्जाम में सवाल पूछे गए हैं ये, तो ये पूरा बनता है हमारा पंद्रह नंबर का।